सवाल है सूप्रसिद ठीक है जी पॉंटा साहीब सिर्मौर में है वो किस नदी के किनारे पर स्थित है तो फिर से वही आगया सूप्रसिद पॉंटा साहिब जो है जाहिन दोस्तों स्वागत है आज की हमारी क्लास और आज की क्लास है हिमाच्चर प्रतेश की प्रतियोगी प्रिक्षाओं के लिए महत्कोर प्रशनों और इस सीरीज में मैं आज आज आपके लिए लेकर आया हूँ दोस्तों से लेकर ढ़ाई सो तक यानिकि डेली की पचास क्वेशन जो हम लगा रहे हैं तो आज के नए पचास क्वेशन क्या रहेंगे उनको आप ध्यान से देखिए नोट करिए पिछली वीडियोज अगर नहीं देखी हैं तो उन क्वेशन को भी लगा लेजिएगा तो ये दोसो से लेकर यानिकि दोसो एक से लेकर दोसो पचास तक के क्वेशन हैं जो कि हिमाचल परदेश की प्रतियों की भरती परिक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं और यहीं से ये प्रशन आने है तो ये mainly जो वीडियो है वो बन रही है हिमार्चल पोलिस, पटवारी, टैट, HPPSC के द्वारा mainly जो questions पूछे जाते हैं वो है allied services है तो इस channel को आप subscribe कर लिजिएगा कि आपको जो हमारी notifications आती रही और videos मिलती रही तो start करते हैं ज्यादा समय नहीं खाएंगे पंडो और मंडी नगर के बीच चोहार घाटी के समीप कौन सी नदी जो है वो ब्यास में आकर मिलती है अगर आपने पॉंग डैम सुना होगा तो पॉंग डैम के साथ में ही पंडो जगा आती है जहां पर ज्वाहर नवोदी स्कूल भी मंडी डिस्टी का वहीं पर ही है तो इसका सही अंसर जो है वो है उल नदी उल नदी जो है वो पंडो के पास जो है वो ब्यास नदी में मिलती है तो इसका सही अंसर है गा उल नदी अगला सवाल है किस वर्ष ब्यास नदी के जल को सुरंगों द्वारा सत्लुज नदी में मिलाया गया यानि कि टनल बनाई गई है अगर आपको याद हो तो टनल बनाई गई है पंडो के थोड़ा सा आगे तो वहां से टनल के थू जो है वो ब्यास नदी का जो पानी है वो टनल के माध्यम से जो है वो सत्रु नदी में मिलाया गया है तो अंसर है 1963 1963 में जो है इसे मिलाया गया है अगला सवाल है मंडी के संधोल से निकलने के बाद ब्यास नदी किस जिले में परवेश करती है कि मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया है कि ब्यास नदी जो है वो मंडी से फिर संधोल जाती है यानि कि संधोल आती है तो संधोल आते ही जो है वो कांगडा के जसिमपुर के हारसी पत्तन में आकर borderline बना देती है जो कि हमेरपुर जिला और कांगडा जिला का बौरडर भी होता है तो इसका सही अंसर जो है वो कांगडा है पर मैंने आपको हारसी पत्तन जसिमपुर के पास बताया है वहां से ये प्रवेश करते हैं नहीं चाहता है त्रिवेनी स्थान पर ब्यास नदी का संगम जो है वो किस नदी पर होता है तो ये है बिनवा नदी पर जो है वो इनका संगम होता है ब्यास नदी का तो बिनवा नदी जो है वो इसका सही अंसर रहेगा प्यारे बच्चों बि क्या है और गसोती कौन कौन सी हैं गसोती सुकर सुकराला और हल्ची भी है हल्ची भी याद रखेगा तीन ये खड़े हैं जो की कुना खड़ की फिमस खड़े हैं और कुना खड़ के किनारे किस रिशी का जो है वो मंदिर है वो है मारकंडे रिशी कौन से रिशी है मारकंडे रिशी का जो है इसके किनारे जो है वो मंदिर है पंडो बांध 14 किलोमेटर है किस नदी पर है मैंने फिर से वो आगया कॉशन उल नदी उससे मिलाई जाती है वहाँ से ब्यास नदी को उठाकर हमें सत्रुज में मिलाया है तो ये अंसा जो है वो ब्यास नदी के साथ जाएंगे बच्चो ब्यास नदी नेक्स आज़ाता है किस नदी का पानी सुरंग और नहरों द्वारा जाकर सलापड के पास के समीप डेहर नामक जल बिदुद पैदा करके सतलुज नदी में गिराया गया फिर से वही कोशन आ गया है तो ये आप प्रॉपरली याद कर सकते हैं ब्यास नदी कौन सी है सलापड के पास ब्यास नदी को उठाकर जो है कुस सतलुज में मिलाया है कांगडा का पौंग बांध किस नदी पर है तो कांगडा के साथ बौंडर बनाती हुई अगर ब्यास नदी जा रही है तो ब्यास ही इसका सही अंसर होगा प्यारे बचो ब्यास इसका सही अंसर होगा ब्यास ही नदी है जो पौंग बांध बना है नहीं सता है ब्यास नदी के किनारे बसने वाले शहर बसे हैं मेन मेन जो है वो याद रखी गा नदौन सुजानपूर मनाली ये सभी जो है मंडी मंडी भी आ जागा ये सभी शहर जो है ये ब्यास नदी के किनारे पर बसे हुआ है अगला सवाल है परदेश में 256 किलोमेटर की दूरी तैय करने के बाद ब्यास नदी किस थान पर पंजाब में परवेश करती है तो ये करती है मिर्थल मिर्थल से जो है वो पंजाब में जो है वो परवेश करती है अगला सवाल है प्राचीन नाम इरावती और आधनिक नाम रावी नदी का स्थानी बोली में क्या कहा जाता है तो रोती बोला जाता है क्या बोला जाता है रोती ठीक है याद रखी कि प्राची नाम इरावती है आधुनिक रावी नदी है पर स्थानी नाम क्या है रोती नेक्ट रहता है किस स्थान पर स्थान पर स्यूल नदी तथा रावी नदी का परसपर संगम यानि कि दोनों आपस में आकर मिलती हैं तो वो है लोर चुराह के जो चहडा नामक स्थान पर जो हैं वो दोनों आकर जो हैं वो मिलती हैं ये इसका सही अंसर नेक्स चाहिए चमबा शहर किस नदी के किनारे बसा है तो आपको पता ही है चमबा में मिंजर मेला भी मनाया जाता है तो चमबा का जो है में फेमस जो है वो है रावी नदी जो की उ मेरा डैम बना है बनी खेत के बास वहाँ से जो है खैरी नमक स्थान है वहाँ से जो है ये पंजाब में फरवेश करती है प्यारे बचों अगला सवाल है बारा लाचा दर्रा से निकलने वाली चंद्रा और भागा नदियों के तांदी मिलने से कौन सी नदी बनती है तो ये चंद्रा और भागा जब दोनों नदियां आपस में तांदी नमक स्थान पर मिलती है बचों वो चिनाब नदी का जो है वो उदगम करती है यानि कि वहाँ से स्टार्ट होती है तो चिनाब नदी इसका सही अंसर है अगला है किस घाटी में एक बैल से हल जोता जाता है एक ही बैल से जो है हल जोतनी की पृता है या मजबूरी हो लो क्कि खेत जाला बड़े नहीं होते वांके पांगी पांगी इसका सही अंसर है पांगी इसका सही अंसर है एक बैल से जोता जाते है जल घनत्व की दृष्टी से प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है अगर जल घनत्व की बात की जाए और की डेंस्टी की बात के तो चिनाव नदी जो है वो हिमाचल की सबसे बड़ी नदी है घनत्व में अगला है चिनाव नदी पांगी घाटी में किस स्थान पर जो है वो परवेश करती है पांगी घाटी में ठीक है नेक्स आज़ता है प्रेमी जोडे सोनी महिवार की याद में किस नदी को आशंकादा धरिया कहा जाता है तो इस वक्त हम चिनाव नदी पर पढ़ रहे हैं तो इसका सही अंसर भी चिनाव नदी ही होगा मिलता है जुलता अंसर होता है बचों इसी परकार से नेक्स आज़ता है कालिंद परवत के यमनोत्री नामक स्थान से कौन सी नदी निकलती है तो यमनोत्री यानि कि कौन सी आगी यमुना नदी आगी तो ब्यास कुंट से ब्यास आगी ऐसे ही यमनोत्री से यमुना आगी ने यमुना नदी की सहायक नदियों के नाम अगला है यमुना नदी सिर्मौर की सीमा के साथ बहने के बाद ताजे वाला के पास किस राज्य में परवेश करती है तो ताजे वाला से जो है ये सिर्मौर से जब बहती है तो हर्याना में परवेश करती है किस में ये परवेश करती है, हर्याना स्टेट, यानि कि मैं परवेश करती है बचो, अगला सवाल है सुप्रसिद, ठीक है जी, पॉंटा साहिब सिर्मौर में है, वो किस नदी के किनारे पर स्थित है, तो फिर से वही आ गया सुप्रसिद, पॉंटा साहिब जो है, वो है नदी के किनारे पर स्थित है, अगला सवाल है किस नदी का संबंध पॉंटानिक सूरे देवता से है, सूरे देवता से जो है, वो किस नदी का है, वो है यमुना नदी का, इसका है, यमुना नदी का जो है, वो संबंध जो है, वो सूरे देवता से है, अगला सवाल है, कौन नामक स्थान से कौन सी नदी निकलती है वो है गिरी नदी निकलती है अगला सवाल है गिरी नदी का नदी परस्थित ददाहू में कौन सी जील परस्थ है ददाहू में कौन सी है रेनु का जील परस्थ है कौन सी है रेनु का जील जो है वो फिमस है वहां की तो यह याद रख उठ्खाटन किस ने किया था, तो वो थी हमारी परधान मंत्री उस वक्ती शिरी मती इंद्राग गांदी, तो उनके सुर्क मलनों द्वारा जो है इसका उठ्खाटन किया गया था, अगला सवार है चंदरनाहा नामक जील को किस नदी का उदगम स्थल माना जाता है, यानि कि चंदरनाहा जील के द्वारा जो है कौन सी नदी बनी है तो वो है पबर नदी, जो कि शिमला रोडु के पास है, तो पबर नदी जो है इसका सही अंसर है, अगला सवाल है, उना जिले की सब्सकी कि किस नदी को the river of the sorrow, यानि कि दुख की नदी के नाम से जाना जाता है, शोक नदी ही, माचल की शोक नदी भी कहा जाता है, वो है सवा नदी, किसको बूल जाता है, सवा नदी को जो है, दुख की नदी भी कहा जाता है, अगला सवाल है, पतीश, अमलतास, रतन जोत, ये क्या है, तो ये स महाशीर नाव कतला ट्राउट कार्ट आदी ये किस की कस्मे है तो ये ट्राउट यानि कि फिश की बात के जाए रही है मचली की बात की जा रही है क्योंकि ट्राउट फिश जो है वो आपकी जो है वो ठंडे यानि कि अढ़ और zero degree Celsius से नीचे जो हैं वो जिवित रहती हैं बरफ के पानी में जिवित रहती हैं तो इसलिए आईडिया लग जाएगा आपको परदेश में पेजल संकट को दूर करने के लिए किस वर्ष शांता कुमार ने hand pump लगाने की शुरुआत की थी उन्होंने पेजल से बचाने के लिए एक एंड पम्प लगाने की शुरुआत की वो की थी 1992 में 1992 में हैं अगला सवाल नौमी श्ताबदी में चंबा की राजधानी थी भर मौत क्या राजधानी थी भर मौत अगला स्वाल है किस जिले में गुजरों की जनसंख्या जो है या संख्या जो है वो सबसे ज़ादा है वो सबसे ज़ादा जो गुजर पर जाती या जनजाती के लोग जो है वो चमबा में होते हैं कहां पर होते हैं चमबा में मिलते हैं ठीक है जी फिलम, फिक्की, शादी और च्छकी क्या है तो ये पांगी में जो है मनाई जाने वाली चार विवाह रसमे हैं क्या है पांगी प्रदेश में जो है विवाह की चार ये रसमे है जो वहां की मनाई जाती है अगला सवाल है प्रदेश में निवास करने वाली प्रमुक जन्ज प्रमुक जातियां कौन सी हैं तो वो है किनल, नाग और कौल, खश तो ये चार जो है वो परदेश में जादा वनलब यानिकी निवास करने वाली जातियां हैं अगला है आरेों के बाद परदेश में कौन सी जन जातियां अस्तित्व में आई तो गुजर आए, हुन आए, उसके बाद शक आए, बोट आए, शत्री आए, वैशी आए, कोली आए, धीरत आए, शुद्र आए तो ये सभी जो है, आरेों के बाद जो है, इस परदेश पर, यानि कि हिमाच्छ पर तुमें जो है, आने वाली जन जातियों का अस्तित्व बना है अगला सवाल है, परदेश में विद्यमान अन्य जातियों कों सी हैं, तो वो है, हाली है, डूम है, ठीक है, चनाल है, बड़ई है, लोहार है, तूरी है, रेहड है, ये सभी जन जातियों है इसी परकार से नेक्स आयता है, कोल जाती के बाद, किस जाती के ने जो है, परदेश में परवेश किया, कोल जाती के बाद जो है, वो किनर और किरात ने जो है, वो परवेश किया था, अगला सवाल आ जाता है, किनर किरातों के बाद बसने वाली जातियों कौन सी हैं, वो है किनर के रात के बाद खश जाती के चो लोग हैं वो ज्यादा बसे थे किनर के रातों की भांती नागों को हिमाचल में परास्त करने वाली जाती कौन सी है वो भी खश जाती है जिसने इसको परास्त किया था हराया था अगला है बूड़ी दिवाली कहां पर मनाई जाती है तो ये निर्मंड में मनाई जाती है बूड़ी दिवाली अगला सवाल भूंडा उस्व का समन्द किस जाती से है तो ये भूंडा उस्व भी खश जाती से जुड़ा हुआ है अगला सवाल है मुझनामक घांस का रसा किस त्योहार के लिए उप्योग में लाया जाता है तो मुझनामक जो रसा है या रसी है उसका भूंडा उससब में जो हैं जो काम है लाया जाता है पशुराम के पिता जमदागनी रिशी का आश्रम कहां पर है तो जमदागनी रिशी का जो आश्रम है वो रेनु का मेस्थित कहां पर है रेनु का मेस्थित हिमाचल के भ्रामनों को तीन भागों में बाटा जा सकता है तो वो कौन कौन से हैं एक आरे, खश और नाग, तो देख सकते हैं, most important question रहेंगे, गुजरों का उलेक किस कौन सी स्तावदी में हुआ है, तो यह सातमी स्तावदी में जो है गुजरों का उलेक हुआ है, अगला सवाल है, और लास्ट सवाल है, पर्देश के उपरी भाग में बसने वाली जातियों के नाव बताएं तो वो कौन कौन सी होंगी चनाल, ओली, हाली, रिहाड, लोहार, तरी और इत्यादी सभी इस परकार के जादियां हैं वो उपरी भाग में बसने वाली हैं ये हैं हमारे धाई सो सवाल जो कि मोस्ट इंपॉर्टन रहेंगे और ये हमारा कोर्स मिल रहा है आपको जो की हमाचल पुलिस के लिए है ये 55 प्रतीशत की छूट पर दिया जा रहा है और फुल कोर्स में आपको बुक्स, स्पेशल नोट्स, वीडियो क्लासिस, टॉपिक वाइस सीरिस और फुल लेंथ मौक्टाइस सीरिस, सब ही आपको अवेले आप डाउनलोड करें या वेब साइट पर विजिट करें बीचेपताइजूकेशन डॉट को आप पर तो आप 1088 पोस्टों के लिए जो है अपलाई करें और अपनी त्यारी करें आप हमारे साथ इस वीडियो में जुड़े आपका धन्यावाद दुबारा नए वीडियो मे लेकर आओंगा फिर से अपना ख्याल रखिएगा जै हिंद जै भारत जै हिमाचल